Hello everyone, welcome to Gyaan IQ। और आज हम करेंगे अपना EVS का पार्ट 12, यानी कि EVS की जो हम सीरीज़ कर रहे हैं उसमें पार्ट 12 करेंगे। और आज बेसिकली आज की वीडियो थोड़ी सी डिफरेंट है। डिफरेंट इस वे में है कि आज आपको मैं चार्ट्स ग्राफ्स के थ्रू ज़्यादा समझाऊंगी, क्योंकि कुछ डेटा होता है जो आपको समझना ज़रूरी है और वो उस डेटे, डेटा जो होता है उसको प्रॉपर अगर एक कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से प्रॉपर एक फॉर्मेट में समझाया जाए तो वो ज़्यादा ईजी पड़ता है। ठीक है, तो इसमें इस पूरे वीडियो में जो है आपको ग्राफ चार्ट्स वगैरह ज़्यादा मिलेंगे। अब टॉपिक हमारा वही है, Population Growth in India, इसका पार्ट 1 हम कवर कर चुके हैं। पार्ट 2 में सेंसस को हाईलाइट करेंगे यहाँ पर, क्योंकि सेंसस वैसे आपका कहीं सिलेबस में लिखा नहीं है KVS PRT के सिलेबस में कि सेंसस आएगा, लेकिन सेंसस जो है वो इस टॉपिक का पार्ट है। पॉपुलेशन जो ग्रोथ होती है इंडिया में उसका पार्ट होता है सेंसस 2011, यानी कि जो भी सेंसस होता है। लेकिन हमारा फोकस सेंसस 2011 पर ज़्यादा रहेगा, क्योंकि यहाँ से लास्ट ईयर के जो आपका पेपर था, KVS PRT के पेपर की बात कर रही हूँ मैं, KVS PRT के पेपर में लास्ट टाइम कम से कम 3 या 4 क्वेश्चन जो है वो सेंसस से आए थे। और हालांकि हम ये नहीं कह सकते कि लास्ट टाइम आए थे तो इस बार भी आएंगे, लेकिन सेंसस जो लेटेस्ट होता है वो आपको अच्छे तरह से आना चाहिए। यहाँ पर 2000, हम ऐसा नहीं कि हम बहुत पुराने उसमें चले जाएंगे कि पहले वाला सेंसस, उसको पढ़ना इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है, लेकिन जो भी लेटेस्ट सेंसस होता है उसका डेटा आपको पता होना चाहिए, क्योंकि अभी का जो सेंसस होना था 2020 में वो डिले हो गया है, तो उसका डेटा जो है पता नहीं अब कब, कब, कब वो सेंसस कंप्लीट होगा, कब वो डेटा पब्लिश होगा, तो उसमें टाइम लगेगा। तब तक के लिए आपके लेटेस्ट जो है वो सेंसस 2011 है, हमें उसे ही करना है। एक बार हम देख लेते हैं सिलेबस को फिर से, क्योंकि अगेन मैं कहूँगी कि सिलेबस को देखना हमेशा ज़रूरी है, क्योंकि दिमाग में वही होना चाहिए। तो हम काफ़ी टॉपिक्स कर चुके हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक टॉपिक्स को कवर कर चुके हैं। अगेन मैं कहूँगी कि अपने सप्लीमेंट्री मटेरियल जो है आपका जो भी नोट्स वगैरह है उनको भी आप पढ़ते रहें, क्योंकि मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ, मैं ये नहीं कह सकती कि मेरे, मेरे कराए हुए में से ही सब कुछ आएगा, ऐसा नहीं कह सकती कि मैं भी आपके लिए नोट्स प्रिपेयर करती हूँ, सर्च करती हूँ, उसके बाद ये वीडियो बन पाती है। तो वो एक एबिलिटी जो है नोट्स मेकिंग की वो आपके अंदर भी होनी चाहिए। Population Growth in India हम कर रहे हैं, जिसमें आज हम बात करेंगे बेसिकली Distribution, Density, ग्रोथ, अब इन सब चीज़ों की। ठीक है, इस, इसके भी अभी पार्ट कंप्लीट नहीं होंगे, आज सेकंड पार्ट में हम जस्ट इतना बात करेंगे। फिर जो सेंसस के बेस पे सेक्स रेशो थी या अर्बन और रूरल कंपोजिशन है, वो सब हम सेंसस के पर्सपेक्टिव के अंदर ही देखेंगे और आज भी हम ये सेंसस के अंडर ही देखेंगे। तो चलिए वीडियो को बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले बात करेंगे हम Density की। बेसिकली देखिए जो आपका ये प्रॉपर टॉपिक है ना, Distribution of Population या फिर Density of Population, यहाँ पर आपको सबसे पहले टर्मिनोलॉजीज पता होनी चाहिए। देखिए डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब तो क्या होता है कि आपके पास 40 पेपर थे, सिंपल भाषा में समझाऊं, डिस्ट्रीब्यूशन का बात, की बात कर रही हूँ मैं यहाँ पर। सपोज आपके पास 40 पेपर थे, डिस्ट्रीब्यूशन मीन्स वितरण, 40 पेपर जो है आपको दस बच्चों के अंदर डिस्ट्रीब्यूट करनी है, तो आप कैसे करेंगे, वो आपका अपना पर्सपेक्टिव है। यानी कि डिस्ट्रीब्यूशन जब आप वितरण कर देते हैं किसी चीज़ का, तो पॉपुलेशन का मतलब, Distribution ऑफ Population का मतलब हो जाता है पॉपुलेशन का डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह से हुआ है। अब एक चीज़ आप गांठ बांध लीजिए, हमारे दिमाग में हमें पता है कि पूरा वर्ल्ड जो है, पूरे वर्ल्ड में बहुत सारी कंट्रीज हैं, कोई छोटी है, कोई बड़ी है, कोई बीच की है, है ना, इस तरह से है। लेकिन हर जगह पॉपुलेशन का डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो एक समान नहीं है। अगर मैं भारत की बात करूं तो भारत जो है सेकंड रैंक पर आता है वर्ल्ड पॉपुलेशन में, लेकिन क्या भारत का क्षेत्रफल उतना बड़ा है? नहीं, ये सेवेंथ नंबर पर है भारत का क्षेत्रफल, यानी कि उससे पहले भी बहुत सारी कंट्रीज हैं जो उससे आगे आती हैं, लेकिन स्टिल उनकी पॉपुलेशन जो है वो बहुत कम है। कहने का मतलब ये है कि एक लिमिटेड एरिया के अंदर कितनी पॉपुलेशन का बिखराव है। सपोज ये एरिया है लेकिन पॉपुलेशन सिर्फ यहीं पर है, यहाँ खाली पड़ा है, तो ये भी एक तरह का डिस्ट्रीब्यूशन है कि पॉपुलेशन किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट हो रही है किसी पर्टिकुलर एरिया में, है ना, वो होता है बेसिकली आपका डिस्ट्रीब्यूशन। अब देखिए यहाँ पर हम बात करेंगे पहले डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन की, यानी कि जनसंख्या के घनत्व की। ये जनसंख्या का घनत्व जो होता है, मतलब घनत्व अपने आप में एक साइंटिफिक टर्म है, ये आप साइंस में भी पढ़ते हैं कि डेंसिटी क्या होती है। बेसिकली अगर हम डेंसिटी को सिंपल भाषा में कहें तो total number of people of country, कितने आ, लोग हैं, अगर मैं कहूँ डेंसिटी का फॉर्मूला बताओ, डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन का, तो टोटल पीपल कितने हैं किसी भी कंट्री में और उसका एरिया कितना है, ठीक है, ये होती है डेंसिटी। सपोज भारत का क्षेत्रफल है कुछ भी फलाना फलाना आपने मान लिया, हाँ, सपोज कि आपका एक हज़ार स्क्वायर किलोमीटर है भारत का एरिया, ठीक है, एक हज़ार है, एक हज़ार किलोमीटर ही मान लो या स्क्वायर किलोमीटर जो भी आप मानना चाहो, और सॉरी हाँ ये मान लिया, और पॉपुलेशन कितनी है इसकी, पॉपुलेशन मान लो दो लाख है, टू लैक्स पॉपुलेशन है और एक हज़ार किलोमीटर इसका पूरा स्क्वायर एरिया है, तो आप इसको जो है टोटल एरिया से डिवाइड कर दो, ये आपकी डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन निकल कर आ जाएगी आपके सामने। यानी कि total number of people of a country, कितने नंबर ऑफ पीपल हैं, कितने लोग वहां रहते हैं, और उस पूरे एरिया का जो है, उस पूरे क्षेत्रफल कितना है उस जगह का, यानी कि total area of that country, उस पर्टिकुलर कंट्री का एरिया कितना है, तो वो उसको अगर आप डिवाइड कर देंगे तो ये आपकी डेंसिटी निकल कर आ जाती है। वैसे अगर सिंपल भाषा में कहें, it is expressed as a number of persons per square kilometre, कि कितने पर्सन जो है एक स्क्वायर किलोमीटर में है, है ना, एक वर्ग किलोमीटर में कितने पर्सन है, कितने पर्सन रहते हैं, वो बेसिकली आपका डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन होता है। तो इसका फार्मूला भी मैंने आपको बता दिया है और मैंने आपको इसका बेसिकली टर्म टर्मिनोलॉजी भी समझाती है, यानी कि प्रति वर्ग किलोमीटर व्यक्तियों की संख्या के रूप में इसको व्यक्त किया जाता है डेंसिटी को। अब हम डेंसिटी का यूज क्यों करते हैं? जो हम कंपैरिजन करते हैं पॉपुलेशन का किसी भी जगह का, डिफरेंट कंट्रीज का या डिफरेंट रीजन का, वो ज़्यादा मीनिंगफुल कब होता है, वो ज़्यादा उसका अर्थ कब स्पष्ट होता है, जब हम उसको एवरेज डेंसिटी के हिसाब से उसको डिफाइन करते हैं। जैसे हमने ये बताया ना अभी, as a number of person per square kilometre.
अब देखिए, अगर मैं कहूँ कि इंडिया की डेंसिटी जो मान लीजिए आप इंडिया की डेंसिटी है तीन सौ बीस मान लीजिए, तीन सौ बीस परसेंट रहते हैं एक वर्ग किलोमीटर में। हमने मान लिया कि एक वर्ग किलोमीटर में 320 लोग रहते हैं, हम ये मानकर चल रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि इंडिया में जितना भी क्षेत्रफल होगा हर एक वर्ग किलोमीटर के अंदर 320 लोग रहते होंगे, इसका ये मतलब नहीं है। ये पर्टिकुलर एरिया के मतलब एक जनरल एस्टिमेट होता है, मतलब डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है वो अनइवन हो सकता है। सपोज ये इंडिया है, इंडिया का मैप मेरे से नहीं बनेगा गाइस, थोड़ा सा यहाँ पर है, ठीक है, ये इंडिया है, सपोज भारत है हमारा, हमारा प्यारा भारत कहेंगे। तो यहाँ पर जो है हम ये नहीं कह सकते हर एक एक वर्ग किलोमीटर के अंदर 320 320 लोग रहते हैं, ऐसा कहने का मतलब नहीं है, क्योंकि जनरल हम टोटल पॉपुलेशन टोटल एरिया के एस्पेक्ट में कहते हैं, इसलिए हम ऐसा कह पा रहे हैं। लेकिन जो इंडिया की पॉपुलेशन है या उसकी डेंसिटी डिस्ट्रीब्यूशन है पॉपुलेशन का, वो बहुत ही अनइवन है, मतलब असमान है। किसी एरिया में बहुत सारे लोग रहते हैं तो किसी एरिया में बहुत कम रहते हैं। अगर आप नॉर्थ ईस्ट की पॉपुलेशन की बात करेंगे तो बहुत कम है, जैसे अरुणाचल प्रदेश की बहुत ज़्यादा कम है। उसके बाद अगर आप दिल्ली में आएंगे तो छोटी सी दिल्ली है और दिल्ली के अंदर पॉपुलेशन जो है बहुत ज़्यादा है, यानी कि दिल्ली के अंदर जो पॉपुलेशन का डिस्ट्रीब्यूशन है या वितरण है वो बहुत ज़्यादा है as compare to its area, अगर हम उसके एरिया से उसका कंपेरिजन करें तो। यानी कि कहने का मतलब ये है कि डिस्ट्रीब्यूशन और डेंसिटी, डेंसिटी तो हमें ये बताती है कि भाई एक फलाना फलाना कंट्री के अंदर जो है इतने एरिया में, उसके एरिया में कितने लोग जो रहते हैं वो पर एरिया क्या उसका निकल कर आ रहा है, तो वो हम निकाल लेते हैं। लेकिन अगर हम डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो वो किसी एक जगह पर बहुत ज़्यादा हो सकता है, किसी एक जगह पर बहुत ज़्यादा कम हो सकता है, तो वो अनइवन है। नॉर्थ इंडिया में आप देखेंगे तो बहुत भीड़ भाड़ है, बहुत ज़्यादा। आप वैसे ही नॉर्थ ईस्ट में जाएंगे, नॉर्थ ईस्ट उसमें स्टेट्स में, यूनियन टेरिटरीज में उधर जाएंगे तो आप देखेंगे कि वहाँ पर पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा कम है, जनसंख्या घनत्व कम है वहाँ पर, या फिर distribution of population is very less there, तो ये हम कह सकते हैं। तो ये बेसिकली मतलब होता है distribution and density of population का। नेक्स्ट हम बात करेंगे कौन से ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो डिस्ट्रीब्यूशन और डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन को अफेक्ट करते हैं। तो इसमें बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे फिजिकल फैक्टर्स की, यानी कि भौतिक कारकों की। देखिए कारक क्या है, अगर जनसंख्या का वितरण, मैं कह रही थी कि अरुणाचल प्रदेश में जो है बहुत कम लोग रहते हैं। क्यों रहते हैं? क्योंकि वहां पर रहना थोड़ा सा दुर्गम है, वहां पर सारी फैसिलिटीज आपको नहीं मिलेगी, है ना, बहुत सारी चीजें इसके अंदर इंक्लूडेड होती है। तो कुछ कारकों में इसको डिवाइड कर सकते हैं। पहला फिजिकल कारक होंगे और दूसरा होगा सोशल इकोनॉमिक फैक्टर्स। तो अगर सबसे पहले हम भौतिक कारकों की बात करते हैं तो भौतिक कारक में क्या आ सकते हैं, फिजिकल फैक्टर्स की बात यहाँ पर होती है। तो फिजिकल में जो बेसिकली आपका नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं, आपकी लैंड फॉर्म कैसी है, मतलब ज़मीन का कैसा है, पहाड़ है कि वो प्लेन मैदान है, नदी है पड़ोस में या नहीं है, फिर जंगल है कि नहीं है, ये सारी चीज़ें जो है डिपेंड करती है। फिर क्लाइमेट कैसा है, क्या क्लाइमेट ऐसा है जहाँ पर ह्यूमन रह सकते हैं साल भर, या फिर ऐसा है कि जहाँ पर नहीं रह सकते हैं, बहुत ज़्यादा ठंड है तो वहाँ पर आपको डेंसिटी, वहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन आपको पॉपुलेशन का कम मिलेगा। जहाँ पर वेदर बहुत नॉर्मल होता है वहाँ पर आपको ठीक मिलेगा। फिर जहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, बहुत गर्मी होती है, जैसे रेगिस्तान में सैंड ड्यून्स भी है, वहाँ पर आपको कम मिलेगा कम मिलेगी पॉपुलेशन। तो इस तरह से जो है ये फिजिकल फैक्टर्स होते हैं। फिर मिट्टी कैसी है, है ना, ये हवा पानी, ये सब इन चीज़ों पर डिपेंड करता है, ये होते हैं सारे फिजिकल फैक्टर्स। अब सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर्स की बात करें तो इसमें बेसिकली दो तीन चीज़ें होती है कि आपका सोशल कल्चरल एनवायरनमेंट कैसा है। आप बेसिकली अगर एक जगह पर एक कल्चर के लोग रहते हैं और वो उन्हीं को आ, मतलब महत्व देते हैं तो हो सकता है उसी कल्चर के लोग वहीं पर एक्यूमुलेटेड होते जाए, कनेक्ट होते चले जाएं, और दूसरे कल्चर के लोग जो है वहाँ से एक तरह से हाशिए पर आ जाए तो वो उस जगह को छोड़ने पर मजबूर हो जाए। या सोसाइटी कई बार कई चीज़ कई लोगों को बाइकआउट कर देती है, है ना। जैसे कम्युनिटीज़ होती हैं, डिफरेंट डिफरेंट कम्युनिटीज़ होती हैं पर्टिकुलर एरिया में। जैसे नॉर्थ इंडिया में नॉर्थ कम्युनिटीज़ जो है वो ज़्यादा है, फिर नॉर्थ वाले जो है साउथ में ज़्यादा रहना पसंद नहीं करते, साउथ वाले नॉर्थ में रहना पसंद नहीं करते। तो ये एक्यूमुलेशन जो है होता चला जाता है पॉपुलेशन का। तो ये आपके सोशो इकोनॉमिक फैक्टर्स के अंदर आ जाते हैं। फिर इकोनॉमी में आपका पैसे वाली चीज़ भी आ जाती है। लोग गांव में कम प्रेफर करते हैं आजकल रहना, रहना जो है वो शहरों में ज़्यादा प्रेफर करते हैं। दिल्ली में देखो कितना ज़्यादा है पॉपुलेशन, वो इसी वजह से है क्योंकि लोग बहुत सारे राज्यों के लोग दिल्ली में आकर बसे हुए हैं। उनके वेरियस रीजंस हो सकते हैं कि वो काम की तलाश में आते हैं, एम्प्लॉयमेंट की तलाश में आते हैं। अभी लॉकडाउन जब हुआ था तो आपने देखा था कितने लोग दिल्ली से, मतलब यूपी बिहार और के लोग थे यहाँ पर जो अपने गांव की तरफ पलायन कर गए क्योंकि यहाँ पे उनको काम वाम जो है वो ज़्यादा नहीं मिला। तो ये आपके इकोनॉमिक फैक्टर्स होते हैं, यानी कि आप पैसे के लिए भी कई बार किसी जगह से दूसरी जगह पर जाते हैं। ऐसे यहाँ के जो लोग हैं वो विदेशों में जाकर बसे हुए हैं, आ, मतलब obviously money is the main factor. तो ये सारे आपके सोशो इकोनॉमिक फैक्टर्स के अंदर आ जाते हैं। तो बेसिकली ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं जो मुख्य रूप से इसको डिस्ट्रीब्यूशन और डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन को बहुत ही ज़्यादा मतलब अफेक्ट करती हैं। अब हम चलेंगे थोड़ा सा सेंसस की तरफ। जो आपका सेंसस 2011 है, ये मेन आपका रोल यहाँ पर प्ले करेगा आपको कंप्लीट और परफेक्ट डेटा देने में। अब ये सेंसस किस तरह से होता है ये हम सबको पता है कि यहाँ पर ड्यूटी लगती है वेरियस टीचर्स की लगती है, वेरियस गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ की यहाँ पर ड्यूटी लगती है, इलेक्शंस की तरह यहाँ पर ट्रेनिंग होती है सेंसस के लिए, तो वो एक, सब एक अलग फैक्टर है। लेकिन आज हम बात करेंगे बेसिकली सेंसस में जो डेटा है प्रॉपर इंडिया की पॉपुलेशन के बारे में या इंडिया की ग्रोथ रेट के बारे में, पॉपुलेशन ग्रोथ रेट के बारे में, उस सब के पर हम बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे हम इंडिया एंड वर्ल्ड पॉपुलेशन। देखिए ये डेटा जो है बहुत ही ऑथेंटिक है, बहुत ही आ, मतलब रिलायबल सोर्सेज से मैंने लिया है। तो ये डेटा जो है आपको बताएगा कि इंडिया कहाँ स्टैंड करता है अगर हम वर्ल्ड पॉपुलेशन की बात करते हैं। तो यहाँ पर ये बहुत ही लेटेस्ट है। सबसे पहले हम बात करें तो चाइना की अगर रेफरेंस डेट की बात करें तो एक ग्यारह दो हज़ार दस को चाइना की पॉपुलेशन थी one one three four one point zero, यानी कि thirteen hundred forty one million population थी यहाँ पर चाइना की 2010 में। अब कितनी है इसका भी नहीं पता है क्योंकि अभी नया डेटा इसमें नहीं आया है। अब डेकेडल चेंजेस क्या होता है, यानी कि दशक्रिय वृद्धि, मतलब हर 10 साल में जो है आपकी परसेंटेज कितनी ज्यादा बढ़ रही है। तो आप चाइना की देखेंगे तो हर 10 साल में 5.43 उसका ग्रोथ रेट है। लेकिन अगर आप यहाँ पर सेकंड मोस्ट पॉपुलस कंट्री की बात करेंगे तो वो है इंडिया, ठीक है। चाइना नंबर वन पर है, स्टिल नंबर वन पर है। अब हमारा डेटा जो है सेंसस में कितना निकल कर आता है, फिर चाइना के सेंसस का डेटा किस तरह से निकल कर आता है, उन फिगर्स पर डिपेंड करेगा। लेकिन माना यह जा रहा है कि 2030 तक जो है इंडिया क्रॉस कर जाएगा चाइना को इन टर्म्स ऑफ पॉपुलेशन, क्योंकि इंडिया की पॉपुलेशन की जो ग्रोथ रेट है वो बहुत ज़्यादा हाई है एज कंपेयर टू चाइना। तो आप देख रहे होंगे कि चाइना की जो डेकेडल चेंज है वो 5.43 है, लेकिन अगर इंडिया की बात करें तो वो है 17.64। और ये क्वेश्चन आपका KVS PRT exam में लास्ट ईयर जो KVS PRT exam आया था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, इस पर फोकस करना। उसमें डेकेडल ग्रोथ चेंज पूछा गया था इंडिया का कि पिछले 10 सालों में जो है परसेंटेज कितना बढ़ा है, पॉपुलेशन कितनी तेजी से कितने परसेंट बढ़ी है, तो वो यहाँ पर है 17.64 इस क्वेश्चन का आंसर होगा। आप ढूंढ सकते हैं पेपर जो लेटेस्ट हुआ था 2018 वाला। तो इंडिया जो है एक तीन दो हज़ार ग्यारह को जो इंडिया के द्वारा डेटा दिया गया सेंसस का, उसके अकॉर्डिंग इनकी जो पॉपुलेशन थी वो थी 1210 मिलियन और इसमें जो 10 साल का जो चेंज था वो था 17.64। फिर थर्ड पर यूएसए थी, फोर्थ पर इंडोनेशिया, फिफ्थ पर ब्राजील। आप इन सब कंट्रीज के नाम याद रखना आपके लिए जरूरी नहीं है अगर आप KVS PRT में बैठ रहे हैं, और जीके पर्पज से आप इनके नाम याद रख सकते हैं कि टॉप फाइव कंट्रीज कौन थी जब इंडिया का सेंसस हुआ था, ये पूछा जा सकता है। तो China, India, USA, Indonesia, Brazil. अब देखिए यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट फैक्ट नोट करने का ये है कि अगर हम चाइना की बात करें तो चाइना की पॉपुलेशन भले ही हमसे ज़्यादा है, लेकिन चाइना का जो एरिया है, कंट्री का जो एरिया है, ज्योग्राफिकल एरिया है, वो इंडिया से कहीं ज़्यादा है। चाइना बहुत बड़ी कंट्री है अगर इन टर्म्स ऑफ एरिया की बात की जाए, यानी कि क्षेत्रफल की बात की जाए, तो उसके हिसाब से ये पॉपुलेशन को कंपेयर करेंगे आप इंडिया से, तो मुझे लगता है कि इंडिया कहीं आगे निकल चुका है पॉपुलेशन में चाइना से, क्योंकि इंडिया का एरिया भी तो कम है ना चाइना से, और चाइना का जो रेजिडेंशियल एरिया है हालांकि वो कम है थोड़ा सा, वहाँ पर मतलब थोड़ा फिजिकल फैक्टर्स ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं, वहाँ पर कई कई जगह पर तो इंसान रह ही नहीं सकता है, वो वाली कंडीशन है। लेकिन स्टिल अगर एरिया वाइज आप कंपेयर करेंगे तो देखेंगे कि आप इंडिया जो है वो कम, मतलब आगे निकल जाता है चाइना से। अगर मैं, वैसे ये मेरी पर्सनल फीलिंग है कि कहने को तो रिकॉर्ड ऑन पेपर जो है पॉपुलेशन चाइना की ज़्यादा है, लेकिन अगर रहने वाले क्षेत्रफल के हिसाब से देखें तो मुझे लगता है कि हमारी ग्रोथ रेट भी बहुत ज़्यादा है, साथ ही साथ हम उनसे कहीं आगे निकल चुके हैं पॉपुलेशन के मामले में। तो seventy six, seventeen point sixty four growth rate थी इंडिया की। आप चाइना की भी देख सकते हैं 5.43 थी। उसके बाद आप अगर इन सारी कंट्रीज में देखेंगे तो आप ये चीज़ पाएंगे कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा ग्रो, ग्रोथ रेट जो है वो है पाकिस्तान की, ठीक है, सॉरी पाकिस्तान की नहीं, यहाँ पर है नाइजीरिया की। नाइजीरिया की ग्रोथ रेट जो है 26.84 है। उसके बाद पाकिस्तान की है यहाँ पर, उसके बाद आता है इंडिया का नंबर अगर हम टॉप 10 कंट्रीज की बात करें तो, ठीक है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा था। आज मैं कहूँगी सारे डेटा की बात करेंगे।
अब अगर परसेंटेज की बात की जाए कि पूरे वर्ल्ड में जो है इंडिया का कितना परसेंटेज है, अगर वर्ल्ड पॉपुलेशन की बात करें as per the data of 2011 census, तो इंडिया जो है 17.5 है पूरे वर्ल्ड पॉपुलेशन का। मतलब पूरे वर्ल्ड की पॉपुलेशन में 17.5 इंडिया के अंदर रहती है। अगर हम चाइना की बात करें तो 19.4 जो है वो चाइना के अंदर रहती है वर्ल्ड पॉपुलेशन, और 17.5% रहती है इंडिया में। अदर कंट्रीज की बात करें तो 41.2 है, जिसमें बहुत सारी छोटी छोटी मोटी जितनी भी कंट्रीज आती हैं। फिर आप देखिए यूएसए की 4.5%, इंडोनेशिया की 3.4% है, ब्राजील 2.8% है, पाकिस्तान 2.7% है। तो यानी कि आप देख सकते हैं कि चाइना और इंडिया को मिला के आप कंपेयर कर सकते हैं पूरे उसको कि कितने सारे दुनिया के लोग जो है मतलब आधे से थोड़ा सा कम यहाँ पर ही रहते हैं। तो ये कुछ स्ट्रक्चर है पॉपुलेशन का। ये परसेंटेज में भी आपके सामने क्वेश्चन आ सकता है कि इंडिया पूरी वर्ल्ड पॉपुलेशन का कितना परसेंटेज है एज पर सेंसस 2011। अब चलते हैं population growth rate India and selected countries. अब देखिए ये जो डेटा है आपका ये बेसिकली 2000 से 2010 तक का है, यानी कि 10 सालों का ही है कि किस तरह से पॉपुलेशन ग्रोथ रेट और इंडिया और दूसरी कंट्री के साथ इसका कंपैरिजन किया गया है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये देखिए यहाँ पर आपको सारे देश मिल रहे होंगे और ये एक लाइन वर्ल्ड एवरेज ये यहाँ पर दिखाया गया है, यानी कि 1.5 और 1 के बीच में कहीं वर्ल्ड एवरेज है, यानी कि पूरा वर्ल्ड अगर आप एवरेज पर मानकर चले तो ये उनकी ग्रोथ रेट रही है 2000 से 2010 तक की। लेकिन अगर आप इंडिया की बात करें, ये है इंडिया का, तो इंडिया जो है इस एवरेज से तो आगे निकला ही है। अब सबसे ज़्यादा आगे कौन निकल रहा है? यहाँ पर नाइजीरिया सबसे आगे निकला हुआ है, यानी कि बहुत ही जल्दी बढ़ रही है नाइजीरिया की पॉपुलेशन। उसके बाद हम पाकिस्तान को देख सकते हैं, फिर हम बांग्लादेश को देख सकते हैं, और फोर्थ नंबर पे I think देखते हैं तो इंडिया का ही यहाँ पर लेवल आता है कि जो एनुअल एक्सपोनेंशियल ग्रोथ रेट है हर साल जो बढ़ती है 2010 और 2000, 2000 से 2010 के बीच में हर साल जो हमारी पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है वो कितनी है? यहाँ पर इंडिया की है 1.5, जबकि नाइजीरिया की यहाँ पर 2.7 के अराउंड होगी, आई थिंक 2.7 के अराउंड होगी यहाँ पर, 2.6 या 7 के अराउंड। और वर्ल्ड एवरेज की बात की जाए तो ये 1.2 के आसपास है, 1.2 के आसपास। तो इंडिया जो है वो एनुअल जो एक्सपोनेंशियल ग्रोथ रेट है पूरे वर्ल्ड की उससे भी ऊपर चला जा रहा है। देखिए पॉपुलेशन बढ़ने के कारण जो है बहुत सारे हो सकते हैं, इसमें आपके इकोनॉमिक फैक्टर्स आ जाते हैं। मैंने कहा ना गरीबी भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। फिर कुछ कल्चर के नॉर्म्स होते हैं, जैसे कि इंडिया ने भी बहुत सारी पॉलिसीज लागू की हैं कि मतलब अवेयरनेस हुई है, हालाँकि स्ट्रिक्टनेस कहीं भी नहीं हुई है। ऐसे अगर दो से ज़्यादा बच्चे होते हैं किसी के तो उनको मैटरनिटी लीव वगैरह नहीं मिलती है या फिर सीसीएल नहीं मिलती है, कई तरह की चीज़ें की गई हैं। लेकिन बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जो पॉपुलेशन ग्रोथ को कम या ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। Education education is an important factor. अगर आप फैमिली प्लानिंग के साथ और एजुकेशन एजुकेटेड हैं आप तो obviously it will lead to less number of people है ना इन द कंट्री क्योंकि क्या होता है ना कि आप अगर एजुकेटेड नहीं हैं तो आपकी फिर वही धारणा हो जाती है कि जितने ज़्यादा बच्चे उतने ही अच्छे, वो वाली बात हो जाती है। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर अगर हम इंडिया की बात करें तो अनइवन सोसाइटी है, डिफरेंट कल्चर के लोग रहते हैं, डिफरेंट रिलीजन को मानने वाले लोग रहते हैं और हर यहाँ पर कल्चर का ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, ना कि गवर्नमेंट पॉलिसीज़ का। यहाँ पर लोग, इंडिया में लोग जो हैं अपने धर्म के अकॉर्डिंग, अपनी जाति के अकॉर्डिंग, अपने वर्ग के अकॉर्डिंग ज़्यादा बिहेव करते हैं, ना कि गवर्नमेंट पॉलिसीज़ के अकॉर्डिंग। लेकिन स्टिल चलिए ये तो दूसरी चीज़ें हैं, इन पर जाना इज़ नॉट गुड, है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इंडिया का चार्ट है, इंडिया का नौ हज़ार उन्नीस सौ एक से 2011 तक का ये चार्ट है। Population Growth कैसे हुई है इंडिया की, ये देखिए ये सेंसस की लिस्ट है। नो उन्नीस सौ एक में, 1911, फिर 21 में, फिर तेईस, इकतीस में, इकतालीस में, इक्यावन में, और ये 2001 और ये होता है 2011। तो सबसे पहले बात करेंगे, ये पॉपुलेशन दी हुई है आपकी, ठीक है, इसको आप पढ़ सकते हैं, मैं इसमें पढ़ने में टाइम वेस्ट नहीं करूंगी। अब ये डेकेडल ग्रोथ है, यानी कि दशकीय वृद्धि कितनी हुई है, तो एक दशक में इतनी वृद्धि हुई 2011 में, ये आप पढ़ सकते हैं फिगर को। उसके बाद परसेंटेज कितनी थी ये 17.64। अगेन मैं कहूंगी कि ये क्वेश्चन आपका आया हुआ है, हो सकता है नेक्स्ट एग्जाम में आपको ये फिगर में पूछा जाए, है ना, ये आप पढ़ सकते हैं। आ, ये आपका बेसिकली करोड़ में जा रहा है, ठीक है। उसके बाद change in decadal growth absolute कितना चेंज हुआ है, इतना चेंज हुआ है माइनस जीरो पॉइंट फोर्टी सेवन। उसके बाद average annual exponential growth rate कि एवरेज जो एनुअली जो हमारा ग्रोथ रेट है पॉपुलेशन की, वो अगर एनुअल की बात करी जाए यानी कि एक साल की बात की जाए तो 1.64 है। और प्रोग्रेसिव ग्रोथ रेट ओवर 1901 से कितनी रही है, ये रही है। तो ये पूरा एक डेटा जो है वो दिया हुआ है पूरा सेंसस के अंदर, तो आप इसको या तो स्क्रीनशॉट ले लें या फिर जैसे भी अपने नोट मेकिंग जरूर कर लेना। मैं ये बेसिकली ये डेटा मैं आपको इसलिए दिखा रही हूँ ताकि आपको चीज़ें थोड़ी सी लर्न हो जाए। अब देखो ये Population Growth rates देखते हैं। अब यहाँ पर percentage decadal growth rates of population उन इक्यावन से लेकर 61 तक है, फिर 2001 से 2011 तक। देखिए यहाँ पर 19 से उन्नीस सौ इक्यावन से 1961 की बात की जाए तो हमारी थी 21.64, ये है 21.64। अगर हम बात करें 61 से 71 तक की तो ये है 24.8। अगर किसी को दिखाई नहीं दे रहा तो मैं बता देती हूँ। उसके बाद ये डेकेडल ग्रोथ चल रही है आपकी, यानी कि दशकीय वृद्धि, ठीक है, इस चीज को याद रखेंगे। फिर है 24.66, अगर हम 97 से, सॉरी 1971 से 1981 की बात करें, 1981 से 1991 की बात करें तो ये है 23.87, you can take the screenshot. उसके बाद 1991 से 2001 की बात करें तो वो है 21.54। और ये जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि 2001 से 2011 तक कितनी रही, वो है 17.64। तो ये सारा आप नोट्स बना ले, ये मतलब टेबल बना ले अपनी एक, यहाँ से यहाँ तक कितनी रही, यहाँ से यहाँ तक कितनी रही। You can take the screenshot also, क्योंकि ये थोड़ा सा फोटोज मुझे ऐसी मिली तो ये थोड़ा फॉन्ट साइज इनका थोड़ा सा गड़बड़ा रखा है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, अब देखिए ये पॉपुलेशन शेयर है स्टेट्स का और यूनियन टेरिटरीज का, है ना, कौन सा स्टेट कितना ज़्यादा है। यहाँ पर शायद आपको पिक्चर ज़्यादा क्लियर नहीं होगी, मैं एक और टेबल दिखा दूंगी। अगर आप सबसे ज़्यादा देखेंगे तो सबसे ज़्यादा ग्रोथ रही है किसमें, उत्तर प्रदेश में 16%। उसके बाद महाराष्ट्र में है 9%, बिहार भी यहीं पर खड़ा है 9% पर। उसके बाद वेस्ट बंगाल की बात करें तो 8% है, आंध्र प्रदेश की बात करें तो 7% है यहाँ पर। मतलब ये पूरा दिया हुआ है। दिल्ली की बात करें तो 1% है, हरियाणा 2% है। मतलब ये है आपका population share of states and union territories. India की जितनी टोटल पॉपुलेशन है उसमें सबसे ज्यादा किसकी है, उत्तर प्रदेश की, यानी कि 16% लोग जो है वो उत्तर प्रदेश में रहते हैं भारत के। महाराष्ट्र में 9% रहते हैं, बिहार में 9%, वेस्ट बंगाल में 8%, अरुणाचल में 7%। तो आपसे परसेंटेज भी किसी भी स्टेट की पूछी जा सकती है। जो फेमस स्टेट्स होते हैं ऑब्वियसली यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, दिल्ली, इन सब की आपसे पूछी जा सकती है कि कौन अपनी पूरी कंट्री का कितना जो है शेयर करता है। तो इस डेटा की भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे, ये थोड़ी सी लिस्ट बनी हुई है इसलिए मैंने आपको दिखा दिया है कि रैंकिंग है स्टेट की स्टेट वाइज जो है। अब यहाँ पर देखेंगे आप तो सबसे ज़्यादा है उत्तर प्रदेश की, ये इसका परसेंटेज है 2011 में और ये 2001 में। तो आप देखेंगे कि यूपी का जो परसेंटेज है 2001 में 16.16 था और 2011 में बढ़कर हो गया 16.49। उसके बाद महाराष्ट्र की बात करें तो पहले 9.42 था लेकिन अब कम हो गया, महाराष्ट्र का कम हुआ है जबकि यूपी का बढ़ा है। उसके बाद बिहार का भी बढ़ा है, 8.07 से 8.58 पर पहुंच गया। वेस्ट बंगाल की बात करें तो 7.79 से 7.55 पर वो हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर सारे के सारे स्टेट वगैरह ये सब कुछ लिखा हुआ है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इंपॉर्टेंट स्टेट जो है ऊपर सारे कवर किए गए हैं। देखिए ये जो डेटा होता है ना, ये आपसे आजकल फिगर्स में पूछा जाता है। बेसिकली अगर आपको ये पता है कि इंडिया की पॉपुलेशन कितनी है, ये एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन हो गया है। आपसे क्वेश्चन ज़्यादा उससे ऊपर जाएगा कि ठीक है इंडिया में सबसे पॉपुलेटेड जो स्टेट है वो कौन सा है या यूनियन टेरिटरी कौन सी है और है तो उसका परसेंटेज कितना है, ये भी आपसे पूछा जाता है। जैसे Delhi is the capital of India, तो इसका भी पूछा जा सकता है एनसीटी ऑफ दिल्ली का। अगर आप एनसीटी ऑफ दिल्ली का देखेंगे तो पहले 1.35% थी 2001 में, अब 3.8 हो गई। ज़्यादा ग्रोथ नहीं हुई है लेकिन हुई तो है। और ये रैंक दिया हुआ है सबको, है ना, तो आप रैंक वाइज इस डेटा को स्क्रीनशॉट ले लें या फिर नोट्स बना लें, जैसा भी आपको सही समझे। अभी आप मैप भी देख सकते हैं, ये 2001 का है, पॉपुलेशन 2001 में कितनी थी, ठीक है। ये स्टेट की पॉपुलेशन है, जैसे उत्तर प्रदेश है यहाँ पे हाईलाइट किया हुआ है, वैसे इसकी आपको ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, बस ये मैं आपको दिखाने के लिए दिखा रही हूँ। फिर ये है आपका 2011 का मैप, इसमें कितनी हो गई ना, थोड़ा जो भी चेंजेस हुए होंगे उनको थोड़ा सा हाईलाइट किया हो गया है इन मैप के द्वारा। ये है 2011 का है। अब थोड़ी सी बात करेंगे डेमोग्राफिक ट्रांजिशन की, यानी कि जनसांख्यिकीय सांख्यिकीय संक्रमण की, थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है, जनसांख्यिकीय संक्रमण होगा, ठीक है, जो भी है, इसको हिंदी में देख लेना गाइस क्या पढ़ते हैं। डेमोग्राफिक ट्रांजिशन क्या है? ट्रांजिशन बेसिकली संक्रमण होता है, जब एक अवस्था से दूसरी अवस्था की ओर आप जा रहे हैं तो तो it is a model that describes population change over time. तो बेसिकली आपको किसी भी पॉपुलेशन, किसी भी चेंज, मतलब टाइम में कितनी पॉपुलेशन में चेंज आया है, कितने से कितने बढ़ी, कितने से कितनी घटी, इस चीज़ के बारे में आपको बताता है। ये होता है डेमोग्राफिक ट्रांजिशन। अब देखिए इसकी भी बहुत सारी थ्योरी होती हैं, जो डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थ्योरी है वो काफ़ी सारी हैं, और ये आपको ये बताती हैं एक स्टेबल पॉपुलेशन से किस तरह से ट्रांजिशन होता है। हाई मोर्टेलिटी, हाई मोर्टेलिटी का मतलब जब डेथ रेट जो है वो बहुत ज़्यादा होती है, या फिर हाई फर्टिलिटी यानी कि जन्म दर जो है वो बहुत ज़्यादा हो, जन्म दर या मृत्यु दर जो है वो दोनों ज़्यादा हो तो फिर किस तरह से पॉपुलेशन बढ़ती है, या फिर लो हो दोनों ही, हाई लो मोर्टेलिटी हो और लो आपकी फर्टिलिटी हो, यानी कि आपकी जन्म दर और मृत्यु दर दोनों कम हो तो पॉपुलेशन किस तरह से घटती या बढ़ती है। तो इन चीज़ों के बारे में ये जो डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थ्योरी है वो एक्सप्लेन करती हैं। अब देखो थ्योरीज तो बहुत सारी है, लेकिन जो कॉमनली एक्सेप्टेड थ्योरीज होती हैं डेमोग्राफिक ट्रांजिशन की, वो कहती हैं ये टोटल फोर स्टेजेस होती हैं पॉपुलेशन के बढ़ने घटने की, और इसमें इंडिया जो है वो बेसिकली थर्ड स्टेज पर माना गया है इंडिया, लेकिन इंडिया के कुछ स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को स्टेज फोर में भी माना गया है। ऑल ओवर अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया की रैंकिंग जो है वो थर्ड स्टेज पर आती है। मैं एक बार आपको स्टेजेस थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देती हूँ। देखिए सबसे पहले स्टेज वन की बात करेंगे हम डेमोग्राफिक उसमें, तो ये लेस डेवलप्ड कंट्रीज होती हैं, कम विकसित कंट्रीज की बात यहाँ पर हो, हो रही है, जहाँ पे बर्थ रेट हाई होता है, लेकिन इसमें मतलब डेथ ऑब्वियसली जो फर्टिलिटी रेट है वो बहुत हाई होती है बर्थ रेट, लेकिन यहाँ पर लोग मरते भी अच्छे से हैं। मतलब कहने का मतलब ये है कि अगर हाई फर्टिलिटी होती है तो हाई ही यहाँ पर मोर्टेलिटी भी होती है। तो इस केस में क्या होता है, पॉपुलेशन जो है वो स्टेबल हो रही होती है। अगर 100 लोगों की डेथ हुई है तो ऑलमोस्ट 98 का जन्म हो रहा है, फिर 100 लोगों का जन्म हो रहा है तो ऑलमोस्ट 97 98 यहाँ पर उनकी डेथ भी हो रही है। तो इस तरह से पॉपुलेशन जो है वो स्टेबल बनी रहती है। तो ये है बात स्टेज वन की, ठीक है। अब बात आती है स्टेज टू की। अब स्टेज टू पे क्या हुआ? स्टेज टू पे ये हुआ कि जो डेथ रेट पहले कुछ लोग मर रहे थे बीमारियों की वजह से जो भी है, अब यहाँ पे ऑब्वियसली हेल्थ, पब्लिक हेल्थ में इंप्रूवमेंट हुआ, तो यहाँ पर जो मोर्टेलिटी रेट होती है यानी कि जो मृत्यु दर होती है वो कम हो जाती है, लेकिन जो फर्टिलिटी रेट होती है यानी कि जन्म दर जो होती है वो अब भी हाई बनी रहती है, यानी कि मोर्टेलिटी थोड़ी सी कम हो जाती है लेकिन जन्म दर इस यहाँ पर हाई हो जाती है। तो कहने का मतलब है कि यहाँ पर पॉपुलेशन में ग्रोथ आनी लगातार स्टार्ट रहती है, लेकिन लोग यहाँ पर डेथ कम हो रही है तो ऑब्वियसली आपकी पॉपुलेशन जो है यहाँ पर बढ़ेगी। ये बात है स्टेज टू की, मतलब इतने लेवल पे नहीं बढ़ती लेकिन बढ़ती है क्योंकि डेथ जो है काफी कम हो जाती है। अब स्टेज थ्री की बात करें तो स्टेज थ्री में क्या होता है कि यहाँ पर बर्थ रेट जो है एकदम से गिर जाती है, लेकिन पॉपुलेशन जो है वो बढ़ती चली जाती है, क्योंकि बहुत सारे जो लोग होते हैं वो रिप्रोडक्टिव एज के हो जाते हैं क्योंकि हाई फर्टिलिटी होती है, और यहाँ पर जनरेशन टू जनरेशन जो है रिप्रोडक्टिव एज के लोग ज्यादा होते हैं, यानी कि जवान लोग ज्यादा होते हैं यहाँ पर। और होता क्या है कि यहाँ पर पॉपुलेशन जो है बढ़ती चली जाती है। हालांकि बर्थ रेट जो है वो यहाँ पर कम है, लेकिन क्योंकि लोग बढ़ गए जो बच्चों को जन्म दे रहे हैं तो यहाँ पर वो चीज़ पॉपुलेशन अपने आप ही ज़्यादा बढ़ जाती है। अब इंडिया की बात करें तो इंडिया में ऐसा नहीं है कि डेथ नहीं हो रही है या फिर ये, इंडिया की बहुत सारी पॉपुलेशन you know उस एज की है, जैसे आप कह सकते हैं 18 से जो फर्टिलिटी वाली एज होती है 40 45 अराउंड की, ये पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है। तो इतनी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है तो ऑब्वियसली यहाँ पर फर्टिलिटी रेट बहुत हाई होगी। हालांकि जो डेथ रेट है वो यहाँ पर ठीक होती है, इतनी वो नहीं होती है, लेकिन यहाँ पर पॉपुलेशन फिर भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इंडिया के साथ यही हो रहा है कि पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा फर्टिलिटी वाली है तो वहाँ पर जो जन्म दर जो है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ जाती है। सॉरी, बर्थ रेट तो कम हो जाती है, लेकिन लोग इतने ज़्यादा होते हैं कि वो बच्चों का जन्म जो है वो होता रहता है, वो वाली बात है। अब लास्ट पर क्या होता है, लास्ट वाले स्टेज पर, लास्ट स्टेज है स्टेज फोर। यहाँ पर फिर से आपकी जो पॉपुलेशन है वो स्टेबल हो जाती है। हालांकि जो स्टेज वन पर पॉपुलेशन स्टेबल थी, जो स्टार्टिंग में थी, उससे तो यहाँ पर मतलब तेज़ी होती है, मतलब ज़्यादा ही होती है, लेकिन थोड़ी सी स्टेबल हो जाती है क्योंकि यहाँ पर डेथ रेट और जो आपकी सॉरी जो डेथ रेट होती है, जो मोर्टेलिटी रेट होती है, वो दोनों ऑलमोस्ट इक्वल होने स्टार्ट हो जाती है दोबारा से। तो ये स्टेज का चक्र जो है ये चलता रहता है, इस तरह से हम मान सकते हैं, ये ट्रांजिशन होता रहता है। कोई कंट्री अभी स्टेज वन में है, हो सकता है कि वो स्टेज टू में चली जाए, फिर वो स्टेज थ्री में चली जाए, थ्री से स्टेबल होकर वो फोर्थ में चली जाए। तो यहाँ पर ये है कि इंडिया जो है वो स्टेज थ्री पर है बेसिकली। यहाँ पर आपकी बर्थ रेट कम हुई है लेकिन डेथ रेट भी कम है, लेकिन क्योंकि आपकी रिप्रोडक्टिव एज के जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, तो ऑब्वियसली अगर लोग बहुत ज़्यादा होंगे जो रिप्रोडक्शन कर सकते हैं तो वहाँ पर फर्टिलिटी रेट जो है वो अपने आप में बढ़ जाएगी, तो ज़्यादा <laughs> वही आप बात समझ जाइए, ठीक है। तो ये वाली बात है। तो इंडिया जो है अभी फ़िलहाल के लिए स्टेज थ्री पर है। सो गाइज आज की वीडियो में आपके लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम इसी क्लास को जो है अपनी कंटिन्यू करेंगे। और एक चीज़ और कहना चाहती हूँ, आप प्लीज़ पेशेंस रखिए, क्योंकि ये जो पूरा डेटा इकट्ठा करने में, स्लाइड बनाने में ना बहुत मेहनत लगती है। और जो मैं क्वेश्चंस वगैरह कराती रहती हूँ, कभी सीडीपी के कभी इसके, तो वो क्वेश्चन जो है मैं किसी से भी टाइप करा लेती हूँ, वीडियो बना लेती हूँ कि चलो कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ तो होता रहे, आपको मिलता रहे कुछ ना कुछ तैयारी के लिए, आपकी भी कंटिन्यूटी बनी रहे, मेरी भी बनी रहे, है ना। तो बस ये थोड़ा सा आपको अभी खैर KVS का एग्जाम अभी वैकेंसी नहीं आई है, जब वैकेंसी आ जाएंगी तो मैं अपनी स्पीड थोड़ी तेज़ कर दूंगी, मुझे भी थोड़ा मोटिवेशन मिल जाएगा कि मेरे पास कोई मोटिवेशन नहीं है ना, आप लोगों के पास मोटिवेशन है, मेरे पास तो ये है कि मुझे ठीक है फ्री टाइम है तो मैंने बना दी, कभी मन नहीं किया तो नहीं बनाई वीडियो, बस वही वाला मूड है। फ्रैंकली स्पीकिंग मैं ना बहुत फ्रैंक बोलती हूँ इन चीज़ों में कि मतलब मेरा मन होता है तो मैं कभी भी बना देती हूँ वीडियो, नहीं मन होता तो शायद मैं दस दस दिन तक नहीं बनाती, ऐसा हो जाता है मेरे साथ, है ना। चलो खैर जितना भी पेशेंस आप प्लीज़ बनाए रखिए और अपनी मेहनत को जारी रखिए। And thank you for watching Gyaan IQ.